durg के वार्ड 50 में पिछले दिनों हुई हत्या के मामले में दुर्ग पुलिस ने कुल तेरह आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। दुर्ग के बोरसी भाटा थाना पद्मनाभपुर रेलवे फाटक के पास पिछले दिनों हुए हत्या के मामले में दुर्ग पुलिस ने आठ बालिग तथा पाँच नाबालिग आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के खिलाफ विभिन्न धारा बीएनएस के तहत कार्रवाई की गई। इस मामले में पुलिस एडिशनल अधीक्षक अभिषेक झा ने जानकारी देते हुए बताया कि 12 अगस्त की रात शुभम बंदी निवासी रेलवे फाटक के पास बोरसी भाटा रोड के किनारे खड़ा हुआ था। इस दौरान आरोपीगण अमन भट्ट व ओम ठाकुर के साथ वाद विवाद होने पर अमन भट्ट व ओम ठाकुर ने अपने दोस्त रवि यादव, ओम प्रकाश देवांगन उर्फ पप्पी, मुरली यादव, रितेंद्र यादव, दादू, हरीश मुगरी, दिनेश यादव, साहिल साहिल यादव सभी निवासी बोरसी के हैं। इसके बाद रवीश यादव उर्फ रवि ने सभी दोस्तों के साथ शुभम बंदे की हत्या करने की योजना बनाई। इस दौरान सभी आरोपी चाकू व बांस का डंडा लेकर रेलवे फाटक बोरसी भाटा के पास पहुंचे और शुभम बंदे के साथ एक राय होकर मारपीट की। इस दौरान शुभम बंदे को गंभीर चोटें आई। इलाज के लिए बीएम शाह हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां अस्पताल ले जाते समय रास्ते में ही शुभम ने दम तोड़ दिया। इसके बाद पद्मनाभपुर थाना प्रभारी अंबर सिंह भारद्वाज के नेतृत्व में तत्काल टीम गठित कर प्रकरण में आरोपियों की पतासाजी की गई। आरोपी रवीश यादव उर्फ रवि से घटना के संबंध में पूछताछ कर प्रकरण के अन्य आठ आरोपियों एवं पाँच विधि से संघर्षरत बालकों की पहचान कर अभिरक्षा में लिया गया। आरोपियों द्वारा अपराध घटित करना स्वीकार किया गया है। सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भी भेज दिया गया है।
ये थाना पद्मनाभपुर का मामला है। थाना पद्मनाभपुर के अंतर्गत बोरसी भाटा, बोरसी एक वार्ड है, उसके अंतर्गत ये मामला हुआ है, जिसमें कि एक शुभम, मृतक जो शुभम है वो रात को अपने दोस्तों के साथ वहाँ पे खड़ा था, तभी आरोपी गण वहाँ पे आए और उनको, उनके बीच में किसी बात को लेके आपस में विवाद हुआ और बहस हुआ और बहस और विवाद जो आपस में ये जो है वो मारपीट के, मारपीट में कन्वर्ट हो गया और कन्वर्ट होते ही ये <clears throat> कुछ लोग जो आपस में मिले वो लोग और मिल करके शुभम की जो धारदार हथियार से मार के उसकी हत्या कर दी। पुलिस को सूचना मिलने पर तत्काल पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपी का धरपकड़ किया और रात में ही आरोपी को पकड़ करके उसमें कार्रवाई करना चालू कर दिया और इस घटना में अभी अब तक के तेरह लोगों को पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किया जा चुका है। मुख्य ये आपस में एक दूसरे को जानते थे और बीच बीच में किसी बातों को, किसी विशेष बात को लेकर इनमें आपस में नशा करने के बाद आपस में लड़ाई झगड़ा होते ही रहता था और उस घटना दिनांक को आपस में कुछ बात को लेके ही इनके बीच में आपस में बहस और विवाद होना चालू हुआ और यही जो विवाद है वो आपस में फिर एक घातक परिणाम के रूप में सामने आया था। मामला में हत्या का मामला दर्ज किया गया है और इसमें आगे की कार्रवाई की जा रही है अभी।
ACN news के लिए दुर्ग से नसीम फारूकी की report.